हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजकुमार, स्वागत है आपका क्रैक एसएससी विद राज में। सो गाइस, आज के वीडियो में हम देखेंगे एसएससी जो दिल्ली पुलिस का एग्ज़ाम जो हमारे हुए थे उसमें जो कट ऑफ है वो कितनी जा सकती है। गाइस, इसमें हम दो कट ऑफ देखेंगे। एक तो हम देखेंगे पीईटी के लिए, मतलब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो हमारा फिजिकल होने वाला है उसके लिए कितने मार्क्स होने चाहिए हमारे मिनिमम, जिससे कि हम फिजिकल एग्ज़ाम में हम जा सकें। दूसरा हम देखेंगे कि फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है, जिससे कि हमारा जो है फाइनल सिलेक्शन हो जाए Delhi Police Constable में। ठीक है, तो इसमें हम कट ऑफ कैटेगरी वाइज देखेंगे, U R, O B C, E W S, S C, S T के लिए कितनी कट ऑफ जा सकती है। ठीक है, चलिए वीडियो में आगे चलते हैं। सो गाइस, टोटल एप्लीकेशन जो 2020 में आए थे वो आए थे उनतीस लाख के आसपास अप्रॉक्स। ठीक है, जिसमें से अटेंडेंस जो रही थी वो रही थी 17.5 लाख के अप्रॉक्स। ठीक है, ये तो हमारा इस एग्ज़ाम का अटेंडेंस और एप्लीकेशंस हो गए। उसके बाद गाइस वैकेंसीज़ कितनी हैं इस एग्ज़ाम में। इस एग्ज़ाम में जो वैकेंसीज़ हैं टोटल आई जो हैं वो 5846 वैकेंसीज़ हैं। ठीक है, इसमें से कुछ मेंस की हैं, कुछ वुमेंस की हैं। ठीक है, उसके बाद कैंडिडेट्स जो कि पी पीईटी में जो जाएंगे वो कितने जाएंगे, सत्तर हज़ार के आसपास जाएंगे। ठीक है, जो जितनी भी वैकेंसीज हैं उसका क्या है, बारह गुना। ठीक है, तो वो लगभग सत्तर हज़ार के आसपास बैठ रहे हैं। तो इतने जो स्टूडेंट्स हैं वो पीईटी के लिए क्वालिफाई होंगे। ठीक है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए। चलिए, अच्छा, ये हमारी 2017 की फाइनल कट ऑफ है। ठीक है, ये फाइनल कट ऑफ है। ओके, तो फाइनल कट ऑफ जो 2017 में, जो 2016 में जो वैकेंसी आई थी, जिसका रिजल्ट 2017 में आया था जो फाइनल, उसके बाद कोई भी आ, दिल्ली पुलिस का एग्ज़ाम नहीं हुआ। बहुत सारे यूट्यूब चैनल पे 2018, 2019 की कट वो दिखा रखी है कट ऑफ, जो कि ठीक नहीं है। ठीक है, जो एसएससी ने जो लास्ट टाइम जो Delhi Police Constable का एग्ज़ाम लिया था 2016 में हुआ था। ठीक है, और 2016 वाला था जिसका रिजल्ट 2017 में आया। ठीक है, तो इसकी जो देखिए जो फाइनल कट ऑफ गई थी यूआर के लिए फीमेल की वो तिहत्तर गई थी और मेल के लिए अठहत्तर गई थी। एससी ओबीसी के लिए देखिए फीमेल के लिए 69 गई थी और मेल के लिए 75 गई थी। ठीक है, एससी के लिए 64 गई थी फीमेल कैंडिडेट के लिए और 68 गई थी मेल कैंडिडेट के लिए एससी कैटेगरी में। ऐसे ही एसटी कैटेगरी में जो है फीमेल के लिए 57 गई थी और मेल के लिए 67 गई थी। ठीक है, तो ये थी 2017 वाली वैकेंसी, 2016 वाली वैकेंसीज की कट ऑफ। ठीक है, ये फाइनल कट ऑफ है जिसमें कि एक जॉब मिली थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। सो गाइज, यहाँ पे हम देखेंगे पीईटी के लिए कट ऑफ कितनी जा सकती है। तो देखो देखो गाइज, यहाँ पे यूआर कैंडिडेट, यूआर कैटेगरी का कोई भी कैंडिडेट जो मेल कैंडिडेट है, अगर वो 65 से प्लस मार्क्स लेके आ रहा है टीयर वन में, जो हमारा एग्ज़ाम जो हुआ था, तो वो 100% वो पीईटी में जाएगा, ठीक है। उस वो हंड्रेड परसेंट अपनी तैयारी करें फिजिकल की। ऐसे ही फीमेल कैंडिडेट्स अगर सिक्सटी टू या सिक्सटी के आसपास भी अगर उनके मार्क्स आ रहे हैं तो वो तैयारी करें। अच्छा, किसी कैंडिडेट के मान लीजिए कि आ, उसको लग रहा है मेरे सिक्सटी, सिक्सटी फाइव या फिफ्टी एट के करीब मार्क्स आ रहे हैं, तो क्या मैं तैयारी करूं? सो गाइज़, ये मार्क्स जो हैं अभी आपके जो भी मार्क्स आपको लग रहे हैं वो आपके नॉर्मलाइज्ड मार्क्स नहीं है, ठीक है। तो हो सकता है आपकी शिफ्ट हार्ड हो, हार्ड शिफ्ट में आप इतना स्कोर कर रहे हो, तो गाइज़ आपको क्या है, तैयारी करनी है। सिक्सटी, सिक्सटी टू, सिक्सटी थ्री भी आ रहे हैं तो आपको तैयारी करनी है, क्योंकि कहीं ना कहीं नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलेगा अगर आपकी शिफ्ट हार्ड है। लेकिन ईजी शिफ्ट में अगर जैसे शुरुआत की दो तीन शिफ्ट जो थी ईजी थी, जो सत्ताईस नवंबर अट्ठाईस नवंबर वाली थी, वो थोड़ी ईजी शिफ्ट थी, ठीक है। अगर उसमें आप कम स्कोर कर रहे हैं तो तो चांसेस कम है, लेकिन उसके बाद वाली शिफ्ट में अगर आप सिक्सटी टू, सिक्सटी थ्री भी स्कोर कर रहे हैं तो आप ईजीली पीईटी में क्वालिफाई हो जाएंगे फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए, ठीक है। तो ये तो सिक्सटी फाइव के, अगर ये मैंने सिक्सटी फाइव लिखा है, ठीक है, ये नॉर्मलाइज स्कोर ही है एक तरीके से, ठीक है। अगर इतना स्कोर आ रहा है तो आप जम के तैयारी कीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद अगर ओबीसी कैंडिडेट्स अगर इतना स्कोर कर रहे हैं, ठीक है, तो आप बिल्कुल जम के तैयारी कीजिए। ऐसे ही फीमेल कैंडिडेट्स अगर इतना स्कोर आप उनका आ रहा है तो बिल्कुल वो तैयारी करें, ठीक है, फिजिकल की, एटलीस्ट फिजिकल तो देखे हैं, ठीक है। इतने इतने स्कोर पे आप फिजिकल आराम से क्वालिफाई कर देंगे। ऐसे ही देखिए एससी के लिए फिफ्टी एट प्लस अगर आप मार्क्स ला रहे हैं, टीयर टीयर वन कह रहा हूँ मैं, मतलब जो भी एग्ज़ाम हमारा हुआ था फर्स्ट एग्ज़ाम टीयर वन ही कह सकते हैं एक तरीके से, उसके बाद फिजिकल होना है, ठीक है। और फीमेल कैंडिडेट 55 प्लस ला रहे हैं तो वो पीईटी में क्वालिफाई कर जाएंगे। ऐसे ही एसटी के लिए देखिए 52 प्लस और 50 प्लस अगर आ रहे हैं तो पीईटी में क्वालिफाई कर जाएंगे। लेकिन गाइज एक चीज़ मैं यहाँ पे और इसी वीडियो में बताना चाहता हूँ, जो कि कुछ दोस्त डिसएग्री हो जाएंगे, ठीक है। अगर उनके इतने मार्क्स आ रहे हैं तो वो इतना तो श्योर है कि वो हंड्रेड परसेंट जाने वाले हैं पीईटी में, लेकिन क्या वो आपका फाइनल सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो वो वो वीडियो मैंने अलग ना बना के इसी में मैंने फाइनल जो जॉब के लिए फाइनल कट ऑफ जा सकती है वो कितनी जा सकती है वो इसी वीडियो मैंने ऐड कर दिया है, ठीक है। तो अगली स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है, ठीक है। सो गाइज ये है फाइनल कट ऑफ। अगर you are category से आप आते हैं, अगर आपके फाइनल इतना स्कोर अगर आप कर रहे हैं, ठीक है, तो बहुत अच्छे चांसेस है गाइज कि आपको जॉब मिल जाए, ठीक है। तो इसके अंडर ही कट ऑफ रहने वाली है, इतनी रेंज में ही आपकी फाइनल कट ऑफ रहने वाली है। ये फाइनल कट ऑफ है, ना कि पीईटी के लिए। पीईटी के लिए मैं पिछले स्लाइड पे बता चुका हूँ, लेकिन फाइनल सिलेक्शन के लिए आपको इतने मार्क्स तो होने ही चाहिए, ठीक है। सो ये फाइनल जो जॉब है ये मेल कैंडिडेट के लिए, ऐसे फीमेल कैंडिडेट के लिए 68 से 72, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 69 से 74 अगर हैं तो उनको जॉब मिल सकती है, ठीक है, फाइनल जॉब जो है फाइनल सिलेक्शन उनका हो सकता है, ठीक है। ऐसे ये है फीमेल कैंडिडेट्स में इतने मार्क्स पे मिल जाएगी, ईडब्ल्यूएस में भी O B C E W S approximate रहेंगे। ऐसे ही फीमेल कैंडिडेट के लिए ये एससी कैंडिडेट में के लिए, मेल कैंडिडेट के लिए एससी कैटेगरी में 63 से 67 अगर वो स्कोर कर रहे हैं तो उनको जॉब मिल जाएगी, ठीक है। 56 से 62 अगर फीमेल कैंडिडेट स्कोर कर रहे हैं तो उनका भी बहुत अच्छे चांसेस है फाइनल सिलेक्शन के, ठीक है। तो गाइस कट ऑफ आपकी इसी की रेंज में रहने वाली है फाइनल कट ऑफ, ठीक है। ये हमारी फाइनल कट ऑफ है। अगर आप आपके ऑलरेडी इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आप तो निश्चिंत रहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होगा, कुछ मार्क्स बढ़ेंगे भी, ठीक है। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी ये पीईटी के लिए है, ठीक है। इतने मार्क्स अगर आप आ रहे हैं तो फिजिकल टेस्ट आप देने जा सकते हैं। बाकी फाइनल सिलेक्शन तो मैंने बता ही दिया इतने मार्क्स पे होगा, फिजिकल के लिए ये स्लाइड होगी, ठीक है। तो दोनों मैंने एक ही में ऐड कर दिए, ठीक है। पता नहीं ये कुछ लोगों को अच्छी लगेगी, कुछ लोगों को बुरी लगेगी कि हाँ यार फिजिकल हमारा हो रहा है, फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा। तो ये देखो, ये तो सच्चाई है कि अगर मान लीजिए आप 65 पे ही क्रॉस कर रहे हैं, 65 प्लस मार्क्स आपके आ रहे हैं, तो आप फिजिकल में जाएंगे, 100% जाएंगे, आप देके भी आएंगे, ठीक है, आप छोड़ेंगे भी नहीं उसको। लेकिन क्या वो फाइनल सिलेक्शन होगा? फाइनल सिलेक्शन गाइस इतने मार्क्स पे होगा, ठीक है। तो ये सच्चाई है, इसको आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। आप आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं कट ऑफ से जस्ट मेरे ऊपर मार्क्स है और मेरा फाइनल सिलेक्शन हो जाए, तो ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आपको थोड़े नंबर ज़्यादा लाने पड़ेंगे, सत्तर पचहत्तर के आसपास आपके मार्क्स होने चाहिए फाइनल सिलेक्शन के लिए यूआर में, ठीक है। तो ये फाइनल सिलेक्शन वाली हमारी स्लाइड हो गई है, ओके। यही कट ऑफ रहने वाली है, निश्चिंत रहिए, ठीक है। सो थैंक यू गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। अगर आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप चैनल से जुड़ सकते हैं। मैं ऐसे ही कट ऑफ एनालिसिस हर एग्जाम के करता हूँ और साथ ही साथ वीडियो कंटेंट भी आता है। मैंने S C S C series चला रखी है सी एच एस एल वालों के लिए, तो जो कि फोर्टीन ऑफ फेब का एग्ज़ाम है, ठीक है। तो वो अगर आपने नहीं देखी है तो आपको चैनल पर जाके जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक प्लेलिस्ट दिख जाएगी, ठीक है। आप उस सीरीज़ को ज़रूर फॉलो कीजिए अगर आप सी एच एस एल का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट ऐसे मैं वहाँ पे कवर करा रहा हूँ। Telegram Channel है, आप Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। यहाँ पे मैं सारी इन्फॉर्मेशन और पीडीएफ यहीं पे शेयर करता हूँ। नीचे मेरा ब्लॉग है, ठीक है। यहाँ पे आपको करंट अफेयर्स मिलते हैं। ये मेरा Facebook Page है, आप यहाँ पे भी जाके फॉलो कर सकते हैं। और ये मेरा INSTAGRAM ID है, अगर आपको कोई पर्सनल क्वेश्चन पूछना है, पर्सनली बात करनी है तो यहाँ पे जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।